IPL 2024 के 33 मुकाबले में गुरुवार को पंजाब किंग्स के सामने मैदान पर उतरते ही रोहित शर्मा IPL में 250 मैच खेलने वाले दूसरे खिलाडी बन गए हैं। उन्होंने डेकन चार्जर्स के साथ अपना IPL डेब्यू किया था। एक युवा खिलाडी होने से लेकर मुंबई इंडियन्स के कप्तान बनने तक और उन्हें 5 खिताब दिलाने और टूर्नामेंट में संयुक्त रूप से सबसे सफल टीम बनाने तक रोहित ने एक लंबा सफर तै किया है। इस उपलब्धी के बाद रोहित टूर्नामेंट में 250 मैच खेलने वाले दूसरे खिलाडी बने हैं। पंबाज किंग्स के खिलाफ रोहित ने 25 गेंदो पर दो चौके और तीन चक्के लगाकर 36 रन बनाए। इस पारी के साथ ही रोहित शर्मा IPL में मुंबई इंडियन्स के लिए सवाधिक चक्के लगाने वाले पहले खिलाडी बन गए हैं। रोहित ने मुंबई के लिए 224 चक्के लगाए हैं। रोहित ने कीरोन पोलाड को पीछा छोड़ दिया है। रोहित से पहले कीरोन पोलाड ने मुंबई के लिए सवाधिक 226 लगाए थे। तीसरे नमबर पर हार्दिक पांडिया ने 146 लगाए हैं। चौथे नमबर पर मौझूद इशान किशन ने 103 तो पांचवे नमबर पर मौझूद सूर्य कुमार यादव ने 98 चक्के जड़े हैं। इस पारी के दोरान रोहित शर्मा के एक और रिकॉर्ड की बात करें तो रोहित शर्मा पूरे IPL कैरियर में क्रिस केल के बाद दूसरे सबसे ज़्यादा चखके लगाने वाले खिलाडी बन गए हैं। कुल मिलाकर रोहित के नाम IPL में 275 चखके हैं। उन्होंने IPL के पहले 3 सीजन में अब बंध हो चुकी डेकन चार्जर्स के लिए खेला था। विराट कोहली 7,624 रनों के साथ टॉप पर मौझूद है। दूसरे नमबर पर शिखर धवन के 6,779 रन हैं। तो तीसरे नमबर पर मौझूद देविड वॉर्नर के 6,563 रन हैं। जिसे रोहिच शर्मा जल्द ही पकड लेंगे जिनके IPL में 6,508 रन हो चुके हैं। सुरिश रहना 5528 रनों के साथ पांचवे नमबर पर हैं। तो दोस्तों, अगर आप रोहिच शर्मा के फैन हैं और जानकारी अच्छी लगी हैं। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और क्रिकेट और IPL से जुड़ी ऐसी ही इंट्रेस्टिंग बातें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। धन्यवाद।